रादे रादे दोस्तों, आज हम आपको सुनाएंगे मा जगदंबा की महिमा की कथा अगर आपको हमारी कथा पसंद आए तो प्लीज हमारे चैनल अपनी संस्कीर्ती को लाइक करें, सबिस्क्राइब करें और शेयर करें नवरात्री वरत कथा के अनुसार एक समय ब्रहस्पती जी ने ब्रह्मा जी के समक्ष चैत्रवे अश्विन मास के सुकल पक्ष में पढ़ने वाले नवरात्र का महत्व जानने की इच्छा जताई उन्होंने कहा कि इस वरत का क्या फल है और इसे किस परकार किया जाता है सबसे पहले इस वरत को किस ने किया यह सब विस्तार से कहिए ब्रस्नों का जबाब देते हुए ब्रम्मा जी ने कहा हे ब्रस्पती प्रानियों के हित की इच्छा से तुमने बहुत अच्छा प्रश्न किया है जो इंसान मनोरत पूर्ण करने वाली मादुर्गा, माहदेव, सूरिय और नारायन का ध्यान करता है वे धन्या है यह नवरात्र वरत सम्पूर्ण कामनाओं को पूर्ण करने वाला है इस वरत को करने से पुत्र, सुक, धन, विद्या और सुक मिलता है इस वरत के करने से रोगदूर हो जाता है घर में सम्रिद्धी की वरिद्धी होती है बंद्या को पुत्र प्राप्त होता है समस्त पापों से छुटकारा मिल जाता है जो मनुष्ये इस वरत को नहीं करता है अनेक दुखों को भूगता है यदि वरत करने वाला मनुष्ये सारे दिन का उपवास ना कर सके तो एक समय भूजन करे और दस दिन भाई बांद्वो सहीत नवरात्र वरत की कथा का स्रेवन करे हे ब्रैस्पती जिसने पहले इस वरत का महावरत को किया था मैं उसकी कथा तुमें सुनाता हूं ब्रह्मा जी बोले प्राचीन काल में मनुहर नगर में पीठत नाम का एक अनात ब्राहमन रहता था वेह मा भगवती का अन्यन भक्त था उसे संपून सद्गुनों से युक्त सुम्ती नाम की एक अत्यान संसकार वान कन्या उत्पन हुई वेह कन्या अपने पिता के घर में अपने पिता से अच्छे संसकार लेती हुई पल रही थी जब उसके पिता हवन पूजा करते तो वेह उसमें अवश्य उपस्तित रहती थी एक दिन वेह कन्या अपनी सक्षियों के साथ खेलती हुई मा भगवती के पूजन में उपस्तित नहीं हुई उसके पिता को पुत्री की ऐसी असावधानी देखकर क्रोधाया और वेह पुत्री से कहने लगा अरी दुष्ट पुत्री आज तुने भगवती का पूजन नहीं किया इस कारण में तेरा बिवा किसी कुष्ट रोगिया दरिद्र मनुस्य के साथ करूँगा पिता की बात सुनका सुनती को बड़ा दुख हुआ और वे पिता से कहने लगी हे पिता स्री मैं आपकी कन्या हूँ और सब तरह से आपके अधिन हूँ जैसा आपकी चाहो वैसा ही करो चाहे राजा से करो चाहे कुष्टी से करो चाहे दरिद्र से जिसके साथ आप चाहो मेरा बिवा कर दो पर होगा वही जो मेरे भाग्या में लिखा होगा क्योंकि करम करना मनुष्य के अधीन है पर फल देना तो इस्वर के अधीन है कन्या के निर्वेता से कहे हुए बचन उस ब्राम्मन ने क्रोधित होकर अपनी कन्या का विभा एक कुष्टी के साथ कर दिया और अत्यंत क्रोधित हो पुत्री से कहने लगा हे पुत्री अपने करम का फल भोगो देखें भाग्या के भरोसे रहकर क्या करती हो पिता के ऐसे कटू वचनों को सुनकर सुम्ती मन में विचार करने लगी अहो मेरा बड़ा दुर भाग्या है जिससे मुझे ऐसा पती मिला इस तरह अपने दुख का विचार करती हुई वह कन्या अपने पती के साथ बन में चली गई डरावने कुसायुक्त उस निर्जन बन में उन्होंने वहरात बड़े कश्ट के साथ व्यतीत की उस गरीब बालिका की ऐसी दसा देख भगवती देवी ने उसके पूर्व पुन्य के परभाव से परगटो सुमती से कहा हे दीन ब्राहमनी मैं तुझसे परसन हूँ तुम जो चाहो सो वर्दान मांग सकती हो भगवती दुरगा का यह वचन सुन ब्राहमनी ने कहा आप कौन है वे सब मुझसे कहो ब्राहमनी का ऐसा वचन सुन देवी ने कहा कि मैं आदी सकती भगवती हूँ और मैं ही ब्रह्म विद्या वे सरस्वती हूँ परसन होने पर मैं प्रानियों के दुख दूर कर उनको सुखपरदान करती हूँ हे ब्राहमनी मैं तुझपा तेरे पूरु जनम के पुन्य के परभाव से प्रसन हूँ तुमारे पूरु जनम का विर्तांत मैं तुमें सुनाती हूँ सुनो तुम पूरु जनम में निशाद की इस्त्री थी और अती पती वरता थी एक दिन तेरे पती निशाद ने चोरी की चोरी करने के कारण तुम दोनों को सिपाईयों ने पकड़ लिया और जेल खाने में बंद कर दिया उन लोगों ने तुझको और तेरे पती को भोजन भी नहीं दिया इस पर काई नवरात्र के दिनों में तुमने ना तो कुछ खाया और ना जली ही पिया इस पर काई नौ दिन तक नवरात्र का वरत हो गया हे ब्राहमनी उन दिनों में जो वरत हुआ इस वरत के परभावस्क से परसन होकर मैं तुझे मनवांचित फल देती हूँ तुम्हारी जो इच्छा हो सो मांगो इस पर दुर्गा देवी के वचन सुन ब्राहम ने बोली अगर आप मुझ पर परसन है तो हे दुर्गा मा मैं आपको परनाम करती हूं किर्प्या करके मेरे पती का कोड दूर करो भगवती देवी ने कहा उन दिनों तुमने जो वरत किया था उस वरत का एक दिन का पुन्य पती का कोड दूर करने के लिए अर्पित करो उस पुन्य के परभाव से तेरा पती ठीक हो जाएगा इस परकार देवी के वचन सुन ब्राहम ने बहुत परसन हुई और पती को निरोग करने की इच्छा से जब उसने तथास्तू ऐसा वच कहा तब उसके पती का सरीर भगवती दुरगा की किरपा से कुष्ट रोग से रहित हो गया वे ब्राहमनी पती को देख देवी की स्तूती करने लगी हे दुरगे आप दुरगती को दूर करने वाली तीनों लोगों का संताप हरने वाली हो समस्त दुखों को दूर करने वाली रोगी मनुश्य को निरोग करने वाली परसन हो मनवांचित फर्ल देने वाली और दुष्टों का नास करने वाली हे जगत की माता, हे अम्बे मुझ निरपराद अवला को मेरे पिता ने कुष्टी मनुश्य के साथ बिभा कर घर से निकाल दिया पिता के त्रिसका से निर्जनवन में विचर रही हूँ आपने मेरा इस विपता में उद्धार किया है हे जगतंबे मैं आपको परनाम करती हूँ मेरी रक्षा करें उस ब्रामनी की ऐसी स्तूती सुन देवी बहुत परसन हुई और ब्रामनी से का हे ब्रामनी तेरे उदाले नामक एक अतीव दीमान धनवान और कीर्तिवान पूत्र सीगरुत पन होगा ऐसा वर्देकर देवी ने ब्रामनी से फिर कहा कि जो कुछ और तेरी चैव मांग ले सुम्ती ने कहा हे भगवती दुर्गे अगर आप मुझे पर परसन है तो किर्प्या करके मुझे नवरात्री वरत की विदी का विष्तार से वर्णन करें ब्रामनी के वचन सुन मा दुर्गा ने कहा हे ब्रामनी मैं तुम्हें संपून पापो को दूर करने वाले नवरात्र वरत की विधी बतलाती हूँ चैत्र मास के सुकल पक्ष की प्रति पदा से лे कर नौ दिन तक विरत करें यदि दिन भर का विरत ना कर सकें तो एक समय भोजन करें सुब माूरत में घट स्थापना करें और वाटी का बना कर उसको प्रति दिन जलसे सीचें माहा काली, माहा लक्षमी, माहा सरस्वती की मूर्थियां इस्तापित कर उनकी विधी सहीत पूजा करें बिजोरा के फल से अर्द्या देने से रूप की प्राप्ति होती है जाय फल से अर्द्या देने पर कीर्थी दाक से कारिय की सिद्धी होती है आमले से सुक की प्राप्ति होती है और केले से अर्दिया देने से आभुसनों की प्राप्ति होती है इस परकार पुस्पों वैफलों से अर्दिया देकर वरत्समाप्त होने पर नवे दिन विदी विधान सहित हवन करे खांड, गी, ग्यों, शहद, जों, तिल, बिलव, नारियल, दाख और कदम जैसी विविन सामग्रियों से हवन करे आवले से कीर्ती की और केले से पुत्र की, कमल से राजसम्मान और दाखों से संपदा की प्राप्ती होती है खांड, गी, नारियल, शहद, जों, और तिल, तता फलों से हौम करने से मनोवांचित वस्तू की प्राप्ती होती है वरत करने वाला मनुस्ये इस विदी विदान से हौम कर, आचारिय को अत्यंत नमरता के साथ प्रनाम करे और यग की सिद्धी के लिए उसे दक्षिना दे इस परकार बताई हुई विदी के अनुसार जो वैक्ति वरत करता है उसके सब मनोरत सिद्ध होते हैं इसमें तनिक भी संदे नहीं है इन नो दिनों में जो कुछ दान आदी दिया जाता है उसका करोडों गुना फल मिलता है इस नवरात्र वरत करने से अश्वमेग यग का फल मिलता है हे ब्रामनी इस संपूर्ण कामनाओं को कूरण करने वाले उतम वरत को तीरत मंदिर अत्वा घर में विदी के अनुसार करें ब्रह्मा जी बोले हे ब्रस्पती जी से बोले इस परकार ब्रामनी को नवरात्री वरत की विदी बता कर देवी अन्तिर ध्यान हो गई अन्त में जो मनुस्या या इस्त्री इस वरत को भक्ती पूर्वक करता है वे इस लोक में सुक प्राप्त कर अनन्त में मोक्ष की प्राप्ती करता है ब्रह्मा जी ब्रस्पती जी से कहते हैं कि यह इस दुरलव ब्रत का महतम्या है जो मैंने तुम्हे बताया है ऐसा सुन ब्रस्पती जी आनन्त से प्रैपुलित हो गए और कहने लगे हे ब्राह्मन आपने मुझ पर अती किर्पा की जो मुझे इस वरत का महत्व सुनाया ब्रह्मा जी बोले हे ब्रिस्पते ये देवी भगवती संपूर्ण लोकों का पालन करने वाली है इस महादेवी के परभाव से को कौन नहीं जान सकता बोलो देवी भगवती की जै बोलो जै जगदंबा माहराणी की बोलो माताराणी की जै बोल साचे दरवार की जै